Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Medha and welcome to Medha Sharma makeovers. कैसे फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ कि ग्रे हेयर यानी कि वाइट हेयर को परमानेंट आप कलर कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें एंड आपको समझ में ज़रूर आ जाएगी। तो ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैट्रिक्स कंपनी की 1.0 जो है हमारा कलर ब्लैक इंटेंस कलर है। तो यहाँ पे एक बॉल में आपको कलर निकाल लेना है और यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ डेवलपर। तो आप जितने कलर निकाल रहे हैं उसके डबल मतलब वन रेशियो टू के हिसाब से आपको डेवलपर निकालना है। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने क्लाइंट की हेयर को देख लेना है, हेयर लेंथ कितनी है उनकी, आपको कितनी कलर की ज़रूरत है, उस अकॉर्डिंग से आप कलर निकाल लें। तो यहाँ पे मैं अपनी मम्मी की कलर कर रही थी बालों में, तो मेरी मम्मी की जो हेयर थी वो ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, शॉर्ट हेयर है, तो कलर तब भी लग जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे बॉल में देख सकते हैं। और कलर कभी भी निकाले प्लास्टिक के बाउल में ही निकाले। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी ज़्यादा वो जो ग्रे हेयर है वो दिख रही है, वाइट हेयर। तो और पीछे में भी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ग्रे हेयर है, पूरे बालों में थी, बस ऊपर ऊपर कहीं कहीं से जो यहाँ पे कलर किया हुआ था वहाँ पे नहीं था, बट पूरे बालों में था। तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि कलर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपको एक साइड के बालों को क्लच कर देना है, सेकेंड साइड के बाल को सबसे नीचे के पार्ट से आपको लेयर बाय लेयर आपको निकालते जाना है बालों को, सेक्शन को, और उसमें कलर अप्लाई करके आपको देख सकते हैं आप इस तरीके से एप्लीकेशन कर सकते हैं। इससे क्या होगी कि आपकी जितनी भी ग्रे हेयर है, वाइट हेयर है, वो सब ना ब्लैंक हो जाएगी और एक भी बाल आपकी, एक भी बाल नहीं छूटेगी। तो आप ये वाली टेक्निक ज़रूर आप ट्राई करें। ये वाली टेक्निक से काफ़ी अच्छे से कलर अप्लाई होती है। आ, कलर तो ऐसे भी लोग अप्लाई कर लेते हैं, बट वो ना इधर उधर छूट जाते हैं बाल में। तो आप देख सकते हैं आप इस टेक्निक से करोगे तो एक भी बाल नहीं छूटेगी और कलर भी अच्छे से हो जाएंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरी स्टाफ है, वो कर रही हैं। तो कलर कभी भी करे सबसे पहले आप ग्लव्स वेयर कर ले। ग्लव्स वेयर करना ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपके जो कलर है वो आपके हाथों में लग जाएंगी और ये कलर जल्दी छूटती नहीं है। तो आप कभी भी हेयर से रिलेटेड कोई भी काम करें, आप ग्लव्स ज़रूर से ज़रूर वियर कर ले ताकि आपकी जो हाथ है वो सेफ रहे। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप जो है सेक्शन बाय सेक्शन बालों को निकाल के किस तरीके से एप्लीकेशन किया जा रहा है, कितने अच्छे से।
और ये वाली जो कलर है मेरे पास मैट्रिक्स की थी, इसलिए मैंने मैट्रिक्स का यूज़ किया है। एंड मेरे पास कॉस्मो ब्रांड का डेवलपर था, इसलिए मैंने यही यूज़ कर लिया है। बट आपके पास जो भी है या फिर आप जो भी यूज़ करना चाहते हो, स्ट्रिक्स की, लॉरियल की, मैट्रिक्स की, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप उसको यूज़ कर लें। तो मेरे पास तो यहाँ पे मैट्रिक्स की कलर थी एंड कॉस्मो कंपनी की डेवलपर थी, तो मैंने यही यूज़ किया है। एंड ये वाली कलर जो है इसे हम परमानेंट कलर बोलते हैं। तो परमानेंट कलर में भी आ, बहुत लोग सोच रहे होंगे कि ये हमेशा के लिए कलर रह जाए, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। ये कलर हमारे बालों में जो है दो महीने तक रह जाती है। दो महीने से ज़्यादा नहीं रह पाएगी, लेकिन दो महीने तक ये रह जाती है। तो इसे ही हम परमानेंट कलर बोलते हैं। ऐसा नहीं कि परमानेंट का मतलब हो गया कि ये परमानेंटली ही हो जाए, ऐसा नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरी यहाँ पे जो है स्टाफ वो, वो कलर लगा रही हैं। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से वो सेक्शन बाय सेक्शन कलर लगा रही है। ऐसे लगाने पे जो है एकदम अच्छे से लग जाएँगे कलर पूरे बालों में। और ऐसे ही टेक्निक से आप भी लगाएं। और कभी भी कलर करें उससे पहले आप शैम्पू ज़रूर करवा दें क्लाइंट को। शैम्पू करने के बाद देन ही आप कलर लगाएं। यहाँ पे जो मेरी मम्मी थी वो सुबह ही शैम्पू की थी, तो इस वजह से मैंने शैम्पू नहीं किया है। मैंने डायरेक्ट कलर अप्लाई किया है क्योंकि वो शैम्पू करके ही आई थी। और आपकी क्लाइंट है, शैम्पू नहीं करके आ रही हैं, या फिर उनकी बालों में जो भी आपको ऐसे लग रही है कि हाँ ज़रूरत है, तो आप शैम्पू करके ही करें कलर। और कलर देख सकते हैं कलर किस तरीके से हो रही है, उसी तरीके से उसी टेक्निक से आप भी कलर कर सकते हो। बहुत अच्छी टेक्निक है, मेथड है। तो और ये वाली कलर जो है एकदम ब्लैक इंटेंस है, बहुत बढ़िया वाली ब्लैक कलर है ये। तो अगर आपको और भी जो कलर पसंद हो, आप ब्लैक नहीं करके ब्राउन, ग्रे जैसा भी आप करना चाहते हो वैसा कर सकते हो कलर। तो यहाँ पे जो मेरी डेवलपर थी वो ट्वेंटी वॉल्यूम की थी एंड जो मेरी कलर थी वो वन पॉइंट ज़ीरो थी। तो यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में थोड़ी सी कलर की और नीड हो गई थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा कलर और लगा लिया। आप एक बार में ही कलर ना निकाले, धीरे धीरे कलर निकाले। इससे क्या होगी कि कलर वेस्ट भी नहीं होगी, तो धीरे धीरे का कलर को निकाले। आप देख सकते हैं पूरे बालों में किस तरीके से एप्लीकेशन हो गया, उसे अच्छे से क्लच कर देना है। क्लच करने के बाद ये वाली जो कलर है आपको ओनली फिफ्टी मिनट रखना है अपने बालों में। फिफ्टी मिनट के बाद आपको क्या करना है कि सिंपल पानी से, प्लेन वाटर से आपको वॉश कर देना है हेयर को। फिफ्टी मिनट ही रखना है आपको, बहुत देर तक बालों में इसको सुखाना नहीं है, बस फिफ्टी मिनट टाइम देख के रख लेना है। और इसको क्या करना है, प्लेन वाटर से इसको धो देना है।
आप देख सकते हैं, कलर को लगाने के समय ध्यान दें कि आपके फॉरहेड पे, ईयर पे, ये सब पे ना लगे। अगर थोड़ी बहुत लग जा रही है तो उसे ना बाद में क्लींजिंग की हेल्प से उसे आप साफ़ कर सकते हैं, वो ईज़िली साफ़ हो जाएँगी। आप कलर लगाएँ उसी टाइम साफ़ कर दें, नहीं तो वो तो बाद में चिपक ही जाती है तो वो करने में प्रॉब्लम होगी। यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टी मिनट होने के बाद ये प्लेन वाटर से धो रही हैं। तो धोने के बाद ये देख सकते हैं आप लास्ट का फाइनल रिजल्ट कितनी अच्छी लग रही है हेयर में कलर। और एक भी बाल आपको अब ग्रे नहीं दिखेंगी, यानी कि एक भी बाल वाइट नहीं दिखेंगी, कहीं भी देख लो एक भी बाल नहीं दिखेंगी। Thanks for watching, bye bye.